Hello everyone, welcome back to my channel Riddhi official zone. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे मास्टर ऑफ एजुकेशन यानी कि आफ्टर बीएड। अगर आप में से किसी ने सोचा है कि आप लोगों को पोस्ट ग्रेजुएशन यानी कि मास्टर कंप्लीट करनी है तो आज मैं आप लोगों को एमएड के दो साल का सिलेबस आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगी। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब जरूर किएगा और भी लेटेस्ट अपडेट के लिए, या फिर आप लोगों को एमएड से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन या फिर जो आपको नेक्स्ट वीडियो में इससे रिलेटेड लेकर आऊँगी वो है आपका सिलेबस। फिलहाल तो मैं आप लोगों को डिटेल वाइज आपको बता देती हूँ कि आप लोगों के एग्ज़ाम कितने होते हैं। जैसे कि आपको पता है दोस्तों, मास्टर्स में आपके दो साल का आपका मास्टर्स होता है, उसमें हम लोगों का यहाँ पे सेमेस्टर वाइज डिवाइड होता है, राइट। तो सबसे पहले जब आप लोग सेमेस्टर वन करेंगे तो उसका कोर्सेज और मैं आपको सब्जेक्ट बता देती हूँ। कोर्सेज आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा होगा सी सी वन, तो साइकोलॉजिकल फाउंडेशन ऑफ एजुकेशन है, जिसका कोड आप लोग पेपर का देख सकते हैं। और इसका इवैल्यूएशन पैटर्न ऑफ मार्क्स आपका यहाँ पे ट्वेंटी और एटी में डिवाइड होता है, यानी कि ओवरऑल देखेंगे तो हंड्रेड नंबर का आपका एक सब्जेक्ट बैठेगा, जैसे कि बीएड में भी होता था। दूसरा आपका सब्जेक्ट होगा psychological sorry psychology of learning and development, ये भी आपका सेम है सीक्वेंस ट्वेंटी और एटी का, यानी कि ओवरऑल हंड्रेड मार्क्स का। नेक्स्ट आपका आता है थर्ड सब्जेक्ट, वो भी आपका सोशोलॉजिकल फाउंडेशन ऑफ एजुकेशन होगा, ये भी इसका हंड्रेड ही ओवरऑल है। अगर आप लोग चाहते हैं कि इसकी बुक कौन सी बेस्ट है, ये भी आप लोगों को वीडियो देखनी है तो भी आप मुझे ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करिएगा। मैं वीडियो जल्द से कोशिश करूँगी कि एमएड की इन सब की बुक्स आपकी कौन सी बेस्ट होती है। अब आता है सी सी फोर यानी कि history of Indian education and economic issue, ये भी आपका हंड्रेड नंबर का होता है, यानी कि आप लोगों के टेन इंटरनल मार्क्स हो जाएंगे और आप लोगों के एटी एक्सटर्नल यानी कि आपके एग्जाम के कैलकुलेट होते हैं। अब नीचे हम लोग देख लेते हैं प्रैक्टिकल के होते हैं, जो आपके दो सब्जेक्ट यहाँ पे नीचे आपको दिख रहे हैं। तो इन दोनों में आप लोगों का आता है पी सी वन, जिसमें आपको reading and review of four classic book on education, याद रखिएगा ये सेमेस्टर वन का ओवरऑल है जिसमें इंटरनल आपके ट्वेंटी हो गया। और उसके बाद आप लोगों का होता है सेमिनार प्रेजेंटेशन कराना होगा, उसमें आप लोगों का कितना होगा ट्वेंटी। तो यानी कि थ्योरी देखेंगे तो थ्योरी आपकी फोर हंड्रेड हो गई इन चारों को मिला के, और प्रैक्टिकल देखेंगे तो ये हो गया आपका ओवरऑल फोर्टी मार्क्स का। ये तो आपके हो गए टोटल देखेंगे तो फोर फोर्टी आपके सेमेस्टर वन के मार्क्स। नीचे देख लेते हैं सेमेस्टर टू की बात कर लेते हैं। सेमेस्टर सेकंड जैसे आएगा तो उसमें आप लोगों के होते हैं, इसमें भी चार सब्जेक्ट होते हैं और इसमें भी आप लोगों के दो ही प्रैक्टिकल के होते हैं। सेम है, कोई चेंजेस नहीं है, बट इसका कोड आप लोगों का सी सी फाइव हो जाएगा जो कि आपके सेकंड सेमेस्टर का आएगा।
राइट। उसमें होगा आपका एजुकेशनल स्टडीज़ एंड सिस्टम, वही आप लोगों का ट्वेंटी इंटरनल और एटी आपका एक्सटर्नल मार्क्स इंक्लूड होगा। सी सी सिक्स में आपके फंडामेंटल ऑफ रिसर्च मेथोडोलॉजी आएगा जो कि आपकी ट्वेंटी एटी मार्क्स में है। नेक्स्ट आपका सी सी सेवन है perspective research and issue in teacher education, right. और नेक्स्ट आपका आता है एजुकेशन टेक्नोलॉजी एंड आईसीटी, ये आपके चार सब्जेक्ट बैठ जाएंगे जो कि हंड्रेड मार्क्स के ही हैं, और दो आप लोगों के प्रैक्टिकल यानी कि स्कूल ऑब्जर्वेशन दस दिन का होगा, उसमें आपका स्कूल ऑब्जर्वेशन के इंटरनल मार्क्स बीस नंबर लगेंगे। और दूसरा आपका होगा सबमिशन और presentation research proposal of dissertation आएगा, सॉरी डिजर्टेशन, तो ये भी आपका ट्वेंटी है। ओवरऑल ये भी है कि सेकेंड सेमेस्टर भी आपका फोर फोर्टी मार्क्स यानी कि आपका थ्योरी और प्रैक्टिकल को लेके। नेक्स्ट हम लोग देख लेंगे तो आपका आ जाता है सेमेस्टर थर्ड। अब इसमें आपके थोड़े से डिफरेंसेस हैं सेमेस्टर थर्ड बाकी आपके सेमेस्टर फर्स्ट और सेकंड से, तो इसमें हम लोग देख लेते हैं। सी सी नाइन आपका एक सब्जेक्ट है पेपर का, research design statistics and report writing, ये आपका हंड्रेड नंबर का होगा। सी सी टेन नेक्स्ट कोड आएगा testing measurement and evaluation in education. Next आपका आता है आपको सिलेक्ट एनी वन ग्रुप करना है, यानी कि इसमें से कोई भी एक ले लेंगे आप, जैसे कि आपको चॉइस दिख रहा है कि कोई भी एक ग्रुप लेंगे, ग्रुप यानी कि या तो आप एस सी इलेवन लेंगे या तो S C twelve, right. Marks उतना ही होगा बट आप लोग का कोई भी एक ग्रुप सेलेक्ट करना होगा। जैसे कि आप लोग देखेंगे एस सी इलेवन में आपको दे रखा है issue and concern of elementary school, इसका भी ट्वेंटी और एट्टी में डिवाइड हुआ है। उसके बाद होगा system and structure of elementary education, ये भी आपका सेम है। डिफरेंसेस ये है सेमेस्टर थर्ड में कि ऊपर आप लोगों को चार सब्जेक्ट इकट्ठे दे दिए गए थे, बट आप लोगों को यहाँ पे स्पेशल पेपर है इसलिए आप लोगों का सिलेक्शन दिया जा रहा है कि अगर आप लोग कोई भी एक ग्रुप सिंगल से सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर कोई बच्चा ऊपर के दो सब्जेक्ट लेगा या फिर कोई नीचे का लेगा तो उनमें से कोई भी दो लेना है, राइट। तो नेक्स्ट आपका प्रैक्टिकल, ये भी आपका इंटरनल आएगा, reading and review of two research paper publish in journal of repute, ये आप लोगों का होगा। ये ब्रीफली से आपको मैं एक सिंगल सिंगल वीडियो में एक्सप्लेन करूंगी, अभी के लिए फिलहाल आप लोग देख लीजिए सेमेस्टर वाइज कैसे डिवाइड होता है। उसके बाद पी सी सिक्स आएगा, internship in a teacher education institute followed by a report and its presentation, जो कि बीस दिन का आप लोगों का कराया जाता है, बीस मार्क्स का ही इंटरनल होगा। ओवरऑल देखिए सेमेस्टर थर्ड भी आपका वही सेम है, कोई चेंजेस इसमें आप लोगों का नहीं आता है। अब देख लेते हैं सेमेस्टर फोर्थ की बात बता देती हूँ। सेमेस्टर फोर्थ में जो चेंजेस आए हैं वो ये हैं दोस्तों कि इसमें आपके दो सब्जेक्ट हैं जैसे ऊपर वाले के थे, और नीचे वाले में इसमें आपको कोई से भी दो पेपर यानी कि ओ सी फिफ्टीन से लेके ओ सी ट्वेंटी तक कोई भी दो पेपर आप लोगों को सिलेक्ट करने होंगे। तो सी सी थर्टीन और सी सी फोर्टीन तो आपका कंपलसरी है, इसमें आप लोगों को सिलेक्शन के लिए कुछ भी नहीं है। करिकुलम डेवलपमेंट होगा और एजुकेशनल मैनेजमेंट बोलिए तो ये भी आपका हंड्रेड और हंड्रेड ही होगा।
ऑप्शनल में आप लोग को कोई भी दो है, मर्जी है आपकी कि आप लोग pre service and in service teacher education लेना चाहते हैं या फिर कंपैरेटिव एजुकेशन लेंगे, गाइडेंस एंड काउंसलिंग जो कि बीएड में भी आप लोगों का था, और उसके बाद एकेडमिक राइटिंग में आपको या yoga and health education, self development and communication skill, यानी कि ओवरऑल इन छः सब्जेक्ट में से दो सब्जेक्ट आप लोगों को सिलेक्ट करने हैं। मार्क्स सबके सेम है, कोई भी ऐसा नहीं है। नेक्स्ट आप लोगों का प्रैक्टिकल का जो कि आपको दिखाया गया है एटी मार्क्स का ही होगा। फोर्थ सेमेस्टर इसमें कोई चेंजेस नहीं है, बाकी सब में आप लोगों को ये सिंपल से बोलें तो सेमेस्टर फर्स्ट और सेकंड में आप लोगों का फिक्स है, सेमेस्टर थर्ड और फोर्थ में आप लोगों को चॉइस करने को मिलेगा ग्रुप में और नॉर्मली कोई भी दो पेपर सेलेक्ट करने के लिए। तो ये आपका एमएड का सिलेबस था दो साल का। एक साल में आप लोगों का सेमेस्टर फर्स्ट सेकंड कंप्लीट हो जाएगा, सेकंड साल में यानी कि सेकंड ईयर में आपके थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर आएंगे, यानी कि आपके सेमेस्टर वाइज आपके एमएड का सिलेबस मैंने आपको डिस्कस कर दिया है। नेक्स्ट वीडियो आपको अगर इसी के नीचे मैं आपको ओवरऑल सिलेबस के साथ एग्जाम का पैटर्न भी बता देती हूँ, काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन होती है बच्चों को, तो ये आपको इवेल्युएशन पेपर का करा देती हूँ। तो पेपर रिलेटेड अगर इंटरनल टेस्ट आप लोगों का देखा जाएगा दोस्तों तो वो आपका होता है टेन मार्क्स का, राइट। और जो दूसरा होता है फील्ड बेस्ड एक्टिविटीज़ होती हैं, वो भी आपकी टेन मार्क्स की होगी, वो मैं आप लोगों को ब्रीफली मैं बताऊंगी। अब आपका देख लेते हैं रिटर्न एग्जामिनेशन यानी कि एक्सटर्नल मार्क्स। इंटरनल तो मैंने आपको बता दिया, जैसे आपको पता है एग्जाम में इंक्लूड होंगे। अब आते हैं आप लोग के एक्सटर्नल मार्क्स, जो कि आपको पता है एटी मार्क्स का ओवरऑल यहाँ पे होता है, इसमें कोई चेंजेस नहीं है। आप लोगों का चेंजेस यहाँ पे क्या आता है दोस्तों, जो सबसे बड़ा चेंज आएगा सेक्शन ए में आप लोगों के four out of five question, यानी कि आपको कोई से भी पाँच में से चार क्वेश्चन करने होंगे, जो कि आपका हर एक क्वेश्चन कितने नंबर का होगा, फोर मार्क्स का, राइट। तो ओवरऑल कितना हो गया, जो कि आपके सिक्सटीन मार्क्स में काउंट होता है। अब आता है सेक्शन बी। सेक्शन बी में आप लोगों को कुछ नहीं करना है, सेक्शन बी में आपको दो क्वेश्चन करने हैं, ओवरऑल कितने में से, तीन क्वेश्चन में से, और एक क्वेश्चन आपका सिक्सटीन नंबर का होगा। तो आप लोग ये बोल सकते हैं कि जो आप लोगों का ये वेरी शॉर्ट लेके चल सकते हैं, ये वाला शॉर्ट क्वेश्चन, और लास्ट जो आपका आएगा उसमें आपको पाँच में से कोई तीन क्वेश्चन करने हैं और हर एक क्वेश्चन आपका कितना बैठेगा, सिक्सटीन मार्क्स का, यानी कि फोर्टी एट। यानी कि सेक्शन सी आपका ओवरऑल सबसे ज़्यादा नंबर का है। सेक्शन बी और सेक्शन ए ये आप लोगों का सेम है, इसमें कोई चेंजेस नहीं है, सिक्सटीन ही नंबर के हैं, बट याद रखिएगा ओवरऑल कितने क्वेश्चन आप लोगों को करने हैं, राइट। इसमें हो गया थ्री टू फाइव, फाइव में फोर करेंगे नाइन, नाइन के ओवरऑल आपको नाइन क्वेश्चन पेपर में करने हैं। चॉइस आप लोगों को काफ़ी हद तक ठीक ठाक दी गई है, तो आप लोगों को इसमें कन्फ्यूजन नहीं होगी। तो एटी मार्क्स का आपका एमएड का यहाँ पे होता है। कोर्सेज में कोई चेंज नहीं है, यानी कि आपके सेमेस्टर वाइज के हिसाब से नहीं बता रही, ओवरऑल जब भी आपके एग्जाम होंगे एटी मार्क्स का ही आपका एग्जाम होगा। एक्सटर्नल में आपको बता दिया चॉइस किस अकॉर्डिंग से आती है। नेक्स्ट मैं आपको बता देती हूँ कि अगर आप में से किसी को सिलेबस का और भी डिटेल में या फिर सिलेबस में क्या क्या आ रहा है, अगर रिसेंटली आप में से किसी के पास सिलेबस नहीं है तो भी मैं आपके नेक्स्ट वीडियो बना दूंगी जिसमें आपको पता चल जाए कि अगर आप एमएड कर रहे हैं या करने की सोच रहे हैं तो उसमें क्या क्या सिलेबस है, क्या क्या चैप्टर वाइज आते हैं, वो भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी। टेलीग्राम पे मैं इसका आप लोगों को पीडीएफ दे दूंगी, तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको अवेलेबल है, आप लोग वहाँ पे मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। अदरवाइज़ इंस्टाग्राम का भी आपको लिंक मिल जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, एमएड से रिलेटेड या फिर कोई अदर न्यूज़ से रिलेटेड आप लोगों को जानना है तो मेरे सेकंड यूट्यूब चैनल रिट्स अपडेट को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वहाँ पे जो भी लेटेस्ट अपडेट होती है सीसीएस यूनिवर्सिटी की, वहाँ पे आपको टाइम टू टाइम मिल जाएगी। तो ये तो आपका था एमएड का ओवरऑल देखा जाए तो आपका एमएड का फुल कोर्सेज का आपका मैंने बता दिया कि एमएड में आपके कितने सिलेबस आप बोल सकते हैं और आपका एग्ज़ाम पैटर्न, ये दो चीज़ तो मैंने आपकी कंप्लीट कर दी है। तो आई होप आप लोगों को अच्छे से समझ आ गया होगा। तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। तो ये छोटी सी वीडियो थी जो कि आपके लिए काफ़ी हद तक बेनिफिशियल हो। नेक्स्ट आपको कौन सी वीडियो देखनी पसंद करेंगे आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके बता सकते हैं। आज की वीडियो बस इतनी ही है। नेक्स्ट वीडियो पे मैं जल्द से जल्द मिलती हूँ। Thank you for watching.